महाराष्ट के उल्हास नगर और कल्यान में अपराद बढ़ता जा रहा है हत्या लूट पाट डखे तीजेसी घटनाय बढ़ती जा रही है शहरवासियों में दहशत का माहुल है लेकिन अब उलासनगर के पुलिस कर्मियों ने शहरवासियों को दर्शत मुक्त कराने का बेड़ा उठाया है इसकी पहली पहल सोमवर शाम को उलासनगर में देखने को मिली हत्या क्या परयास करने वाले दो आरुपयों को हाथ बांद के पुरे शहर में उनकी बारात निकाली बता दे कि उलासनगर पुलिस हत्या का परयास करने वाले दो आरुपयों को मालसेज घाट से गिरफतार कर कोट में पेश किया जहां कोट ने दोनों को दो दिनों के लिए पुलिस इरासत में भेज दिया आरोपि सोवन अनिल पवार और यर सुडेश पवार का शेत्र में काफी दहशत था इनके प्रती शेत्र के लोगों के मन से दहशत कम कराने के उद्दिश से पुलिस ने उनके हातों में रस्ती बान कर पूरे इलाके में गुमाया पुलिस की इस कारवाई से इलाके के लोगों में सुरक्षा की भावना बड़ी है और उन्होंने पुलिस के इस कदम की सरहाना की है पूलिस ने कहा है कि वे अपराद और अपरादियों के खिलाब सक्त कारवाई जारी रखेंगे ताकि शेत्र में शांति और सुरुक्षा बनी रहे महाराशटी 24 के लिए ब्यूरो रिपोर्ट